Good morning guys, welcome to banking English mania का आज सत्ताईस November और सत्ताईस November के The Hindu article में आप सबका स्वागत है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का पहला वर्ड। पहला वर्ड है स्टार्टल। इसका मतलब होता है डराना या सरप्राइज करने को कहा जाएगा स्टार्टल। जब आप किसी को स्केरीफाई कर दो या डरा दो या अचंभित कर दो, वो सरप्राइज हो जाए, ठीक है, ये होता है स्टार्टल। फ्राइटन, स्केयर, अमेज। इस अमेज मतलब अचंभित करना, स्केयर डराना, फ्राइटन डराना, तो ये इसके synonym है। एस्टोनिश होगा, इसका मतलब क्या होता है अचंभित करना, फ्लेबरगास्ट करना, ठीक है। एक फ्रेज आती है बॉल ओवर, इसका मतलब भी किसी को अचंभित कर देना। एक idiom आती है make one's blood run cold, मतलब किसी को बहुत ज़्यादा अचंभित कर देना कि उसे शॉक टाइप का लगे, ठीक है, तो ये होता है make one's blood run cold, तो ये इसका synonym होगा। antonym क्या होगा इसका? पुट एट ईज, किसी को कंफर्ट देना, सूद करना, एनकरेज करना, चीयर करना, ठीक है, तो ये इसके antonym होंगे। एग्जाम्पल इसका, a sudden sound in the doorway startled her, दरवाजे पर हुई अचानक आवाज़ ने उसे चौंका दिया या फिर डरा दिया, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है वैनिटी, इसका मतलब होता है गुमान या फिर कंसीट को कहा जाएगा वैनिटी, मतलब जो आपका प्राइड होता है, घमंड होता है, उससे कहा जाता है वैनिटी। synonym है इसके एरोगेंस, नार्सिसिज्म, इगोटिज्म, ये इसके synonym है। इगोटिज्म मतलब जो बहुत ज़्यादा घमंडी होता है, अपने आप को ज़्यादा समझता है। नार्सिसिज्म भी क्या होता है, जो सिर्फ अपने बारे में सोचे, ठीक है, आ, कि वो ही बेहतर है, उससे बेहतर कोई है नहीं, तो ये होता है नार्सिसिज्म, एरोगेंस, घमंड को कहा जाता है, तो ये इसके synonym है। एक वर्ड आता है वैन ग्लोरी, ये भी इसका एक synonym होगा, जिससे अपने खानदान पर या अपने कार्य पर बहुत ज़्यादा घमंड होता है, प्राइड होता है, ठीक है, या फिर जो सेल्फ एडमायरेशन होता है, ठीक है, सेल्फ लव, ये होता है वैनिटी। antonym क्या होगा इसका? Modesty, humility, meekness, self abasement, ये इसके antonym होंगे। मॉडेस्टी मतलब जो विनम्र है, ह्यूमिलिटी भी, भी क्या होता है, विनय या फिर विनम्र, मीकनेस जो काफ़ी शांत चित्त का है या विनय है, विनम्र है, सेल्फ अबेसमेंट है जो अपने आप को ज़्यादा ना समझे या अपने आप को कमज़ोर समझे, इस टाइप का सेंस देता है, ये इसके antonym होंगे। एग्जाम्पल है इसका, it flattered his vanity to think I was in love with him, इसने जो है उसके घमंड को और बढ़ावा दिया कि मैं उससे प्यार करता था, ठीक है, तो ये होगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है कन्फाइड, इसका मतलब होता है गुप्त बात बताना या रिवील करने को कहा जाएगा कन्फाइड। अपना कोई सीक्रेट है उसको रिवील करना या डिस्क्लोज करना, ये होता है कन्फाइड। डिस्क्लोज, डाइवल्ज, कन्फेस, ये इसके synonym है। कन्फेस मीन्स भी क्या होता है, अपनी बात बताना, डाइवल्ज प्रकाशित करना या उजागर करना, ये होता है। अनरैप होगा, ब्रिंग आउट, ये एक फ्रेज है, इसका मतलब सामने लेकर आना या फिर प्रकाशित करना, ठीक है। तो ये होगा antonyms होगा इसका कीप, रिटेन, विदहोल्ड, पोजेस, ये इसके antonyms होंगे। रिटेन, विदहोल्ड, इसका मतलब होता है अपने पास ही रखना, किसी बात को पोजेस करना, इसका मतलब ही अपने तक ही सीमित रखना, तो ये इसके antonyms होगा। एग्जाम्पल है इसका, he confide his fears to his mother, उसने जो है अपनी जो डर है उसको अपनी मदर के सामने रिवील किया, ठीक है, तो ये होगा। तो गाइस अगला वर्ड है बर्लेस्क, इसका मतलब होता है हास्यात्मक या सैट्रिकल को कहा जाएगा बर्लेस्क। सैट्रिकल मतलब व्यंग्यात्मक या फिर हास्यात्मक को कहा जाता है सैट्रिकल। तो ये होता है बर्लेस्क, जो किसी की तमाशाई होता है, मजाकिया होता है, ल्यूडिक्रस होता है, मॉकरी होता है, वो होता है बर्लेस्क। synonym होंगे इसके पैरोडी, कैरिकेचर, आयरनिकल, इसके synonym है। आयरनिकल मीन्स भी क्या होता है, व्यंग्यात्मक। कैरिकेचर जब किसी का कार्टून बनाकर मजाक उड़ाया जाता है, ये होता है कैरिकेचर। पैरोडी होता है मिमिक कर किसी का मजाक उड़ाना, ठीक है, तो ये होता है पैरोडी। ट्रावेस्टी, जैनी, ये भी इसके synonym है, इनका मतलब भी किसी का मजाक उड़ाना या उसकी मॉकरी करना, ठीक है, तो ये इसके synonym होंगे। antonyms क्या होगा इसका, अक्लेम करना, एडमायर करना, अपलोड करना, कमेंट करना, किसी की तारीफ करने को कहा जाएगा, ठीक है, तो ये इन सब का मतलब क्या होता है, तारीफ करना, तो ये इसका antonyms होगा। एग्जाम्पल है इसका, he shouldn't burlesque the elder, उसे जो है बड़ों का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, ठीक है, तो ये होगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है वहमी, इसका मतलब होता है रुकावट या कोई जो सेटबैक है, बाधा है, उसे कहा जाएगा वहमी। सेटबैक मतलब कोई बाधा है। डिफिकल्टी, इश्यू, चेक, ये इसके synonym है। चेक में भी क्या होता है, किसी किसी में जो रुकावट है, डिफिकल्टी है, तो ये इसके synonym होंगे। हिच, होल्ड अप, ये भी इसके synonym है। होल्ड अप मतलब आ, किसी को रोकना, आगे बढ़ने से रोकना, ये होता है। हिच मीन्स भी क्या होता है, कोई बाधा, रुकावट, तो ये भी इसके synonym होंगे। antonyms क्या होगा इसका, ब्रेक थ्रू, स्टेटस को, बूस्ट, ये इसके antonyms है। बूस्ट मतलब बढ़ावा देना, स्टेटस को यथास्थिति, मतलब जैसे कि ये टूटा हुआ है, अगर ये पूरा बना होता तो मतलब जो यथास्थिति, जो पहले था जैसा था, कोई रुकावट नहीं थी, कोई बाधा नहीं है, स्मूथली है, ये होता है स्टेटस को मतलब पूर्व स्थिति, तो ये होगा ब्रेक थ्रू मतलब आ, कोई सफलता, ठीक है, तो ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल इसका, we are suffering a triple whammy at the moment, इस टाइम पर हम जो है ट्रिपल जो वहमी है, रुकावट है, बाधा है, उसको सफ़र कर रहे हैं, ठीक है, उसको झेल रहे हैं। तो ये होगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है एक्सटर्मिनेट। इसका मतलब होता है विनाश करना या डिस्ट्रॉय करने को कहा जाएगा एक्सटर्मिनेट। मतलब किसी चीज़ को नष्ट करना, ख़त्म करना या उसको विनाश करना, ये होता है एक्सटर्मिनेट। एलिमिनेट, अबोलिश, इराडिकेट, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। इराडिकेट मतलब रिमूव करना या ख़त्म करना, अबोलिश ख़त्म करना, एलिमिनेट नष्ट करना, ठीक है, तो ये इसके सिनोनिम है। वाइप आउट होता है, एक फ्रेज है, इसका मतलब भी नष्ट करना या ख़त्म करना। ब्लॉट आउट होता है, ये भी विनाश करना या ख़त्म करना। ई फेस, एक्सटर्पेट, ये भी इसके सिनोनिम है। ई फेस मतलब ख़त्म करना, एक्सटर्पेट मीन्स भी क्या होता है, विनाश करना, तो ये भी इसके सिनोनिम होंगे। antonyms क्या होगा इसका, किसी को हेल्प करना, सपोर्ट करना, बिल्ड करना, ठीक है, तो ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल इसका, a huge effort was made to exterminate the rats. चूहों को मारने के लिए या ख़त्म करने के लिए बहुत प्रयास किया गया था, ठीक है, तो ये हो गया इसका एग्जाम्पल। तो गाइस अगला वर्ड है एड्यूस। इसका मतलब होता है प्रस्तुत करना या फिर प्रेजेंट करने को कहा जाएगा एड्यूस। मतलब किसी चीज़ को सामने लेकर आना या किसी चीज़ को दिखाना, ये होता है एड्यूस। इसका एक और मीनिंग होता है किसी चीज़ का परिणाम, तो ये भी होता है एड्यूस। मेंशन, एलेज, डेजिग्नेट, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। डेजिग्नेट मतलब किसी चीज़ को प्रस्तुत करना, एलेज करना, मेंशन करना, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। और दूसरा मीनिंग क्या था इसका, आ, कोई निष्कर्ष निकालना, कोई परिणाम निकालना, कंक्लूड, रिजल्ट, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। antonyms क्या होगा इसका, डिसअपियर, नेगेट करना, किसी को नज़रअंदाज करना या हाइड करना, ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल इसका, the evidence she adduced was authoritative. जो एविडेंस या फिर जो साक्ष्य उसने प्रस्तुत किए वो आधिकारिक थे या फिर प्रमाणिक थे, ठीक है, तो ये हो गया इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है इम्पेयर। इसका मतलब होता है हानि पहुंचाना या वर्सन को कहा जाएगा इम्पेयर। जब कोई चीज़ और ज़्यादा ख़राब हो जाए या डैमेजिंग हो, हार्म हो, अंडरमाइन हो, उसे कहा जाएगा इम्पेयर। अंडरमाइन में भी क्या होता है, किसी चीज़ को और ज़्यादा डेट्यूरेट करना, डैमेज करना, ठीक है, तो ये होगा डेट्यूरेट, डेबिलिटेट, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। इनर्वेट, ये भी इसका सिनोनिम होगा। इनका मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को वर्सन करना मतलब हानि पहुंचाना या किसी चीज़ को ख़राब करना, ये होगा। antonyms क्या होगा इसका, बेटर करना, स्ट्रेंथन करना, अमेंड करना, अमीलियोरेट। अमीलियोरेट में क्या होता है, किसी चीज़ को आ, सुधार करना किसी चीज़ में, तो ये इसका antonyms होगा। एग्जाम्पल है इसका, loud noise can impair your hearing. जो लाउड नॉइस है, जो तेज़ आवाज़ है, वो तुम्हारी सुनने की क्षमता को हानि पहुंचा सकती है या कमज़ोर कर सकती है, ठीक है, तो ये होगा इसका एग्जाम्पल।
अगला वर्ड है बेन। इसका मतलब होता है अभिशाप या फिर प्लेग को कहा जाएगा बेन। प्लेग मीन्स भी क्या होता है, कोई प्रताड़ना या अफ्लिक्शन, ये होता है बेन। अफ्लिक्शन, कर्स, मिजरी, ये इसके synonyms होंगे। मिजरी मतलब कोई दयनीयता या फिर कोई अभिशाप, कर्स मीन्स भी क्या होता है श्राप या फिर कोई अभिशाप, अफ्लिक्शन, प्रताड़ना, ये इसके synonyms होंगे। ब्लाइट, स्कॉर्च, ये भी synonyms होंगे। इनका मतलब भी क्या होता है, प्रताड़ना या फिर किसी पर कोई अत्याचार है जो, ये होता है ब्लाइट और स्कॉर्च, तो ये भी इसके synonyms होंगे। antonyms क्या होगा इसका, blessing, benefaction, boon, God sent, ये इसके antonyms होंगे। गॉड सेंड मतलब जो भगवान का आशीर्वाद है उसे कहा जाएगा, या फिर ईश्वरीय वरदान को कहा जाता है गॉड सेंड। बून मीन्स भी क्या होता है, आशीर्वाद, बेनिफेक्शन ये भी आशीर्वाद होता है, या फिर किसी के लिए अच्छे विचार रखना, ठीक है, तो ये होगा। एग्जाम्पल इसका, her brother is the bane of her life, जो उसका भाई है वो उसके लाइफ का अभिशाप है, ठीक है, तो ये होगा इसका एग्जाम्पल। तो गाइस आज की पहली ईडियम है डैम्प डाउन। इसका मतलब होता है टू मेक इट कामर और लेस इंटेंस, मतलब किसी चीज़ को शांत करना या लेस इंटेंस करने को कहा जाएगा डैम्प डाउन, मतलब किसी की तीव्रता को थोड़ा कम करना, ये होता है डैम्प डाउन, या सूद करना, शांत करना। जैसे एग्जाम्पल है, his hand moved to his mouth as he tried to damp down the panic. घबराहट को शांत करने के लिए या काम करने के लिए आ, उसका जो हैंड है वो मुंह पर चला गया, ठीक है, तो ये होगा। अगली ईडियम है स्मोक्स लाइक अ चिमनी। इसका मतलब होता है स्मोक अ लॉट, मतलब जो बहुत ज़्यादा स्मोक करता है उसे कहा जाएगा स्मोक्स लाइक अ चिमनी। जैसे एग्जाम्पल है, Jeff smokes like a chimney, I worry about his health. जो जेफ है वो बहुत ज़्यादा स्मोक करता है और मुझे उसकी हेल्थ की चिंता है, ठीक है, तो ये होगा। अगली ईडियम है टेक अ हाइक। इसका मतलब होता है गो अवे, मतलब दूर होना या भाग जाने को कहा जाएगा टेक अ हाइक, या हट जाने को कहा जाएगा टेक अ हाइक। जैसे maybe you could take a hike while we discuss salaries, जब हम डिस्क हम सैलरी डिस्कस कर रहे हैं उस टाइम पे तुम दूर रह सकते थे, ठीक है, तो ये होगा। अगली ईडियम है बैक ऑन हर फीट। इसका मतलब है हेल्थी अगेन, मतलब फिर से ठीक होने को कहा जाएगा बैक ऑन हर फीट। जैसे एग्जांपल है, my mother is back on her feet after being sick for two weeks. दो हफ्ते तो हफ्तों तक बीमार रहने के बाद मेरी जो मदर है वो फिर से ठीक हो गई हैं या हेल्थी हो गई हैं, ठीक है, तो ये होगा इसका एग्जाम्पल।
तो गाइस आज का रूट वर्ड है मैली, मॉल और मौली। इसका मतलब होता है सॉफ्ट या नरम पड़ने को कहा जाएगा मैली, मॉल और मौली। अब देखते हैं इससे क्या क्या वर्ड बनते हैं। जैसे मॉलीफाई, इसका मतलब होता है to make someone less angry और अपसेट, मतलब किसी को आ, किसी के गुस्से को शांत करना या उसको आ, किसी के गुस्से का नरम पड़ने को कहा जाएगा मॉलीफाई। अगला वर्ड है मो इमोलिएंट, इसका मतलब होता है सूदिंग, मॉइस्चराइजर या कंसिलिएटरी, मतलब जो आपका कहीं पे चोट लगी हुई है हाथों में, पैरों में, तो वहाँ पे जो कोई मॉइस्चराइज़र लगाया जाता है या कोई सूदिंग है जो कंसिलिएटरी हो, जो उसका आपके दर्द को या आपका जो पेन है उसको नरम कर दे, ठीक है, तो ये होता है इमोलिएंट। अगला वर्ड है मोल्टन, इसका मतलब होता है मोल्टन मेटल और in a liquid state because of great heat, मतलब जो मेटल है उसका ग्रेट हीट के कारण जब जब वो पिघल जाता है, ठीक है, उसे कहा जाएगा मोल्टन, जो पिघला हुआ है, ठीक है, वो होता है मोल्टन। अगला वर्ड है मॉलीकॉडल, इसका मतलब होता है to give someone too much care और प्रोटेक्शन, मतलब कुछ ज़्यादा ही लाड प्यार करने को कहा जाएगा मॉलीकॉडल। जैसे कि बच्चे अपनी माँ को करती है, बहुत ज़्यादा लाड प्यार करती है, वो होता है मॉलीकॉडल, ठीक है। तो ये हो जाएंगे आज के रूट वर्ड। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद। If you like the video please like, subscribe and share the video. Thank you, धन्यवाद।